बाजपा से नारास बनी वैसी वोर्ड नंबर 17 से अपक्ष के तौर पर भावीना बेन चोहां ने अपनी उमिद्वारी दर्ज करवाई थी जहां वडोद्रा भाजप शहर प्रमुक की समझाने के बाद आखिरकार आज अपनी उमिद्वारी वापस खीचते हुए गरवापसी की गई थी बाजप और कॉंग्रिस हरेक राजप के अपक्से असंतुष्ट बने वैसे कई कार्यकरताओ द्वारा बगावत करने के साथ अपक्ष के तौर पर अपनी उमिद्वारी दर्ज करवाते हुए बगावत की गई जहां राजप के मैलोड रामा में पानी फेरते हु उन्हें उमिद्वारी नहीं देते हुए भाविना बेन चोहान नाराज बने थी और सोसाइटी के प्रमुख के कहने पर अपक्ष के तौर पर उमिद्वारी दर्ज करवाते हुए चुनावी जंग के मैदान में भाशपा के खिलाफी उतर पड़ी थी तो वहीं भाजप सही प्रमुख द्वारा नाराज बने और असंतुष्ट वैसे उमिद्वार कारे करताओं को मनाने और रिजाने का दौर चालू किया गया था जहां कल शाम मिली बैठक के दोरान भाजपा प्रमुख दौक्टर वीजैशा द्वारा भाविना बेन चोहान के साथ विशेश रुप से बैठक करते हुए उन्हें समझाने की कोशिश की थी और आखिरकार जीत होते हुए भाविना बेन चोहान को समझाने में सफल बनने के साथ भाविना बेन चोहान ने एक बार फिर गर वापसी की थी जहां भाजप रमुख दौक्टर वीजैशा महामंदर सुनिल सोलंकी और जस्वनसी सोलंकी द्वारा भाविना बेन का संपर्ग करने के बाद उन्हें देरों समझाने की कोशिश की गए थी जहां आज भाविन बेन चोहान ने उमिद्वारी अपनी वापस लेते हुए बाजपा में जुडने के साथ गर वापसी की थी तो वहीं इस बारे में भाविना बेन को पूछने पर उन्होंने बैताया था कि बाविना बेन बेन को पूछने पर उन्हें का गर है जहां वे उन्हें के गर में रह जानकरी दी गए थी जानकरी दी गए थी जानकरी दी गए थी जानकरी गए थी जानकरी दी गए थी ज़ंकरी दी आपने जानकरी दी गए साओक्त राज्क्राण जानकरी धी अ्गर करता बंद शाही थी बस बजब नी लाग नी आने पाथू के जमें के बजब आपको गर चे ने गर मारे पाथू जवान उचे आने संगमा चे हमे